दोसों, OMG की अगली कहानी के लिए मैं पहुच गया हूँ, एहमदाबाद अरे नहीं नहीं, मैं यहाँ खाकरा और खमन खाने नहीं आया मैं मिलने आया हूँ एक OMG कलाकार दीपक भट से लेकिन यह सेटप कलाकार वाला तो नहीं लग रहा यह क्या इंस्टूमेंट्स रखें सर जी, इन्हें देखकर लग रहा है यह कोई ऑप्रेशन करने वाले हैं अरे, यह क्या, इन्होंने तो सुपारी उठा ली अरे सर, आप पान बनाने वाले कलाकार तो नहीं अरे नहीं नहीं ये तो सुपारी पे कलाकारी दिखा रहे हैं ओ एम जी भाई एक इंच की छोटी सी सुपारी पर इतनी पारी की से कलाकारी आप कैसे कर सकते हैं क्या परफेक्शन के साथ हाथ चल रहा है सर आपका प्रिसुजन तो माइन ब्लोइंग है और हो भी क्यों न ये हैं हमारे बीटलनट आर्टिस्ट दीपक जी आप कलाकार नहीं आप तो महा कलाकार हैं जरा बताईए ये सुपारी की कलाकारी की शुरुवात कैसे हुई इसे कहते हैं कलाकार की नजर सुपारी जिसे लोग पान के साथ चबा देते हैं दीपक जी ने उसी सुपारी पे अपनी कला का जादू विखेर दिया अगर आपको ये OMG लगा तो दिल थाम के बैठिये क्योंकि अब जो आप देखने वाले हैं उससे आपके होश न उड़े तो मेरा नाम OMG रख देना ओहो लगता है ये उसी की तैयारी कर रहे हैं मैंने तो सुना है ऐसा दुनिया में और कोई नहीं करता दीपक जी जल्दी से करके दिखाईएं OMG दीपक जी सुपारी की कलाकारी में इतने माहिर हैं कि बाइक चलाते हुए भी ये सब कर लेते हैं बाइ ऐसी कलाकारी दिखाने में रिस्क तो बहुत है ओई-ओई ट्राफिक में भी क्या प्रिसिजन से सुपारी खरोच रहे हैं 50 की स्पीड एक हाथ में सुपारी दूसरे हाथ में चाकू फिर भी बाइक कंट्रोल में ऐसा OMG कलाकार मेरे पिटारे से ही निकल सकता है OMG क्या बात है सर पर ऐसा कॉंसेट्रेशन कैसे बना लेते हैं जो में आर्ट करता हूँ उसमें ध्यान योगाशन और प्रणायम की बहुत जरूरत है क्योंकि उसमें एकागरता बहुत जरूरी है इसके लिए मैं जीम जाता हूँ प्रणायम करता हूँ योगा करता हूँ और उबली भी सबजी अखाता हूँ 10th Standard में दीपक जी के पिता का देहान्त हो गया था Financial हालत ठीक ना होने के बावजूद उन्होंने कला से अपना नाता नहीं छोड़ा और मुश्किलों से उभरने के लिए कला और सूझ-भूज दोनों का बख्व भी इस्तमाल किया जब मैं मोर्भी में मूर्तिया बेचने के लिए गया था तो मेरे पास एक पर्ष ता वो गूम हो गया था तो मेरे पास पैसा नहीं था तो मैं पांध के गल्ले पे जाके मैंने बोला कि मेरे को चार पांध सुपारी दोंगे तो मैं आपको गनिश भगवान की मूर्ति कार्व क्या बात है दीपक जी आप कलाकार तो बच्छपन से थे ही व्यापार भी बहुत अच्छे से जानते थे अरे फेल नहीं दीपक जी आप जिंदगी के इमतिहान में पास हुए हैं और ऐसे कलाकार बनके उभरे हैं जिने दूसरे कलाकारों और बड़ी हस्तियों ने अप्रिशेट किया तबी तो जिस सुपारी की कलाकारी के किसी जमाने में इने पचास से सौ रुपे मिलते थे आज पच्छीस हजार तक मिल जाते हैं एक ऐसे सेल्फ टॉट आर्टिस्ट जिन्होंने अपनी कला को ही अपना जीवन बना लिया तीस सालों की कड़ी महनत, क्रियेटिविटी और अपनी आर्ट के लिए डेडिकेशन की वज़े से दीपक है हमारे OMG हीरो